हाय एवरीवन, स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल professional beauty world में। कैसे हैं आप सब? सो गाइज, आज से मैं आपके लिए लाई हूँ beauty parlor course की पूरी सीरीज़, जिसमें कि हम पूरा basic to advance beauty parlour course करेंगे। देखिए, ये मुहिम मैं इसलिए चला रही हूँ क्योंकि काफ़ी लेडीज़ होती हैं, काफ़ी मेरी बहनें ऐसी हैं जो बाहर जाकर नहीं सीख सकती है। ये मैं देखिए, इसके पीछे प्रॉब्लम कोई भी हो सकती है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो सकती है या फिर उनका हो सकता है, बहुत तरह की बाउंडेशंस होती है, घर से बाहर नहीं जा सकते हैं, बच्चों की वजह से नहीं जा सकते, बहुत रीजंस होते हैं। तो ऐसे में आपको अगर कुछ करना चाहते हैं तो देखिए, आप घर बैठे beauty parlor course कर सकते हैं और घर से ही आप पार्लर शुरू भी कर सकते हैं। बहुत ही कम समय में बहुत ही अच्छा आप सीख पाएंगे अगर आप प्रैक्टिस करेंगे। तो जैसे डे वन से हम शुरू करेंगे तो आपको प्रॉपर प्रैक्टिस करनी है। एंड, uh, देखिए, सबसे पहले अगर आप कहीं भी सैलून में जाते हैं या अकेडमी में सीखने जाते हैं तब भी आपको सबसे पहले threading ही सिखाई जाती है। दस से पंद्रह दिन हमें कम से कम threading की प्रैक्टिस करवाई जाती है, क्योंकि threading की अगर हमारी एक बार प्रैक्टिस अच्छे से हो जाती है तो सैलून में सबसे ज़्यादा हम हमारे पास काम threading का ही आता है। तो ऐसे में threading की प्रैक्टिस अच्छे से होना बहुत ज़रूरी होती है। ओके, तो आज डे वन में हम सीखेंगे threading. threading के लिए हमें क्या-क्या टूल्स चाहिए होते हैं एंड किस तरह से हमें थ्रेड को पकड़ना होता है, ये सभी कुछ मैं आपको यहाँ पर बताने वाली हूँ। तो बहुत ध्यान से देखिएगा एंड वीडियो आप पूरा देखेंगे तो आपको सब कुछ बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। एंड फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपके डाउट्स क्लियर करने की पूरी कोशिश करूँगी। ठीक है, तो सबसे फर्स्ट देखिए, मैं आपको बता दूँ, थ्रेड के लिए हमें ज़रूरत होती है इस टाइप की जो रील्स आती है उनकी, है ना। तो जो थ्रेड के लिए जो धागा आता है, ये जो threading के लिए धागा आता है, ये आता है फोर्टी नंबर का। इसका ये बॉक्स आता है एंड इसमें इस तरह इस तरीके की छोटी-छोटी रील्स होती है। ओके, सो इसको हम यूज़ करते हैं आईब्रोज बनाने के लिए। ओके, सो ये इस तरह से आती है और अभी देखिए इसको हमें किस तरह से पकड़ना है। इसको पकड़ने का भी अगर आपको एक बार अच्छे से आ गया तो आप बहुत ही अच्छा वर्क कर पाएंगे। ठीक है, तो सबसे फर्स्ट आपको धागे को खोलना है और जो आपका ये वाला धागे का जो कॉर्नर है इसको आपको अपने टीथ के नीचे इस तरह से, you can see, इस तरह से सिर्फ इतना रखना है कि हमारे जो नाभि है वहाँ तक आए।
हमें धागा आपको रखना है।
तो उसके बाद में आपको ये धागा देखिए इतना रखना है। अब धागा आपको कौन से हाथ में पकड़ना है, तो देखिए गाइस, आपको धागा चलाने की प्रैक्टिस करनी है। वैसे जो मोस्टली धागा होता है वो इस वाले हैंड में पकड़ते हैं, इस वाले हाथ से इस तरह से ये लूप बनाते हैं। लेकिन मैं वैसे मैं राइट हैंड ही यूज़ करती हूँ, लेकिन ये धागा पकड़ने के लिए भी मैं राइट हैंड ही यूज़ करती हूँ। वैसे अगर जो राइट हैंड यूज़ करते हैं वो धागा पकड़ने के लिए लेफ्ट हैंड यूज़ करते हैं, बट मेरी शुरू से प्रैक्टिस इसी तरह से हुई है तो मैं इसको इस तरह से ही पकड़ती हूँ। ठीक है, सो, आपको क्या करना है, ये हमने मुंह में इस तरह से रख लेना है। अगेन उसके बाद में देखिए हमको थोड़ा ही खोलना है, बहुत ज़्यादा नहीं खोलना है आपको, वरना आपसे प्रॉपर हैंड मूव नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद में ये हमारी तीन फिंगर, ये देखिए ये तीन फिंगर, ठीक है। और यहाँ पर आपको ये देखिए इसको इस तरह से लपेटना है अपनी टू फिंगर्स में एंड इस तरह से आपको ये थंब से ग्रिप करना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको ये देखिए इसको आपको फिर इस तरीके से पकड़ लेना है ताकि आपको इस तरह से गोला बनाने में दिक्कत नहीं होगी। और इस तरह से आपको देखिए सात से आठ बार इस तरह से इसको घुमाना है, एक लूप बना लेनी है, ग्रिप बना लेनी है, ठीक है। अब आपको आपको तीन जगह से वर्क करना है। आप देखिए आपका ये वाला हाथ, आपका ये जो आपने होल्ड किया है वो, एंड आपका टीथ से जो आपने थ्रेड को पकड़ा है वहां पर, ठीक है। अब इस तरह से आपको बैलेंस करते हुए देखिए इस तरीके से आपको धागा चलाने की प्रैक्टिस करनी है। ये देखिए एक तरह से ये वाला हैंड जो वर्क हो रहा है हमारा, ये सीजरिंग की तरह हो रहा है। ये देखिए सीजर की तरह, देखिए आप इसको कैची भी बोल सकते हैं। ये देखिए सीजर की तरह हम इसको चला रहे हैं, है ना। अब देखिए बाल कैसे निकालते हैं, आईब्रोज के जो बाल हमें निकालते हैं हमें वही तो सीखना है। तो वो निकालने के लिए क्या होता है गाइस, जो हमारे जो भी एक्स्ट्रा हेयर है, देखिए जैसे आप मेरी आईब्रोज में देखेंगे तो आपको काफ़ी एक्स्ट्रा हेयर्स नजर आएंगे, है ना। तो वो एक्स्ट्रा हेयर हमें यहाँ पर फंसाने होते हैं। ये आप मेरी थंब की साइड देख पा रहे हैं, यहाँ पर हमें वो एक्स्ट्रा हेयर फंसाने होते हैं एंड उसके बाद में इस तरीके से आपको निकाल देने हैं। देखिए आपको गर्दन को बहुत ही ज़्यादा ऐसे ऐसे भी नहीं करना है। रीज़न कि देखिए गर्दन में कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि पार्लर में हमें बहुत ज़्यादा आईब्रोज बनानी होती है और इस तरह से हमारी गर्दन में प्रॉब्लम हो सकती है। तो गाइस शुरू से ही आपको प्रैक्टिस इस तरीके से करनी है कि आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो और गर्दन को भी आपको बहुत ज़्यादा मूव नहीं करना है। और आप देखिए तीनों जगह आप मेरा बैलेंस देखिए, बस इसी तरह से आपको बैलेंस बनाना है। ओके, अब नेक्स्ट देखिए हमें ज़रूरत क्या क्या टूल्स की पड़ती है। सो, हमारे पास होनी चाहिए सीज़र, क्योंकि जो भी देखिए ये वाले जो फ्रंट में हेयर्स होते हैं ये इस तरह से स्टैंड होते हैं, तो इनको कट करने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है सीज़र की। या फिर कई बार आपने देखा होगा बहुत से क्लाइंट्स होते हैं जिनके आईब्रोज के बाल भी घुंघराले होते हैं, तो ऐसे में हमें कॉम्ब करके जो स्पूली आती है उससे कॉम्ब करके उनके जो भी कुछ एक्स्ट्रा हमें लगते हैं उनको कट करना होता है। तो ऐसे में आपको ज़रूरत होती है सीज़र की। सीज़र के बाद देखिए गाइस आपको जब भी आप क्लाइंट की आईब्रोज बनाने लगेंगे तो आपको देखना है कि उनके बहुत ज़्यादा चिकना तो नहीं है ये वाला एरिया, उन्होंने कोई क्रीम अप्लाई की हो, कोई ऑयल कुछ भी अप्लाई किया हो, तो वो आपको टैल्कम पाउडर यूज़ करना है वहाँ पर, ताकि वहाँ का एरिया थोड़ा ड्राई हो जाए। उससे क्या होगा, आपके हेयर्स इजीली रिमूव हो जाएंगे। सो, और आपको नज़र भी आएंगे, तो इसलिए आपको यहाँ पर टेलकम पाउडर अप्लाई करना है। तो टेलकम पाउडर आप अच्छे ब्रांड का ही लीजिए, बहुत ज़्यादा रफ मत लीजिए, क्योंकि आ, कुछ क्लाइंट्स की स्किन बहुत सेंसिटिव हो जाती है एंड आईब्रोज बनाने के बाद में दाने निकल आते हैं, रेडनेस हो जाती है, हमारे पोर्स ओपन हो जाते हैं, तो रफ प्रोडक्ट हमें यूज़ नहीं करना है। टेलकम पाउडर भी आपको अच्छा ही यूज़ करना है। और इस टाइप के जो भी पफ आते हैं उनसे आप अप्लाई करेंगे, या कॉटन भी आप यूज़ कर सकते हैं। एंड उसके बाद में आपको धागा चलाना है। लेकिन मैं आपको बताऊं, अगर आप शुरू कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले कभी भी डायरेक्ट क्लाइंट की स्किन पर वर्क नहीं करना है। आपको धागा चलाने की प्रैक्टिस करनी है। धागा चलाने की प्रैक्टिस के लिए आप पहले तो बिल्कुल बिना किसी चीज़ के बस इसी तरह से आप प्रैक्टिस कीजिए, तो उससे क्या होगा, आपके धागे पर बैलेंस बनेगा, कंट्रोल होगा, आपका धागा आपको चलाना अच्छे से आ जाएगा। क्योंकि कई बार क्या होता है, जब आप स्टार्ट करते हैं ना, तो कई बार ये ये जो लूप है ये बहुत छोटी हो जाती है या कई बार ये बहुत बड़ी हो जाती है, तो ये चीज़ आपके कंट्रोल में आएगी। देखिए तीनों तरफ से मेरा बैलेंस एकदम बराबर है एंड जब मैं चलाती हूँ तो कहीं से भी धागा बड़ा छोटा कुछ नहीं हो रहा है, बस ये वाला हाथ हमको, ये देखिए एक तरीके से सीजरिंग है, तो इस तरह से आपको कंट्रोल करना आना चाहिए, ठीक है। अब इसके बाद में देखिए आपने आईब्रोज बना दी। आईब्रोज के लिए शेप के लिए हम बाद में बात करेंगे क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। सो आईब्रोज बना दी। आईब्रोज बनाने के बाद में आपको क्या करना है, क्लाइंट की स्किन पर एस्ट्रिजेंट लगाना है या फिर आप रोज़ वाटर यूज़ कर सकते हैं या फिर आप कोई भी क्रीम की मसाज दे दीजिए, ओके। एंड अब देखिए मैं आपको बताऊं प्रैक्टिस आपको किस तरह से करनी है, क्योंकि 10 टू 15 डेज आपको प्रैक्टिस करनी ही है। हो सकता है आपको ये टाइम ज़्यादा लग रहा होगा, लेकिन गाइज ये टाइम ज़्यादा नहीं है, इससे भी ज़्यादा टाइम लगता है आईब्रोज़ बनाने में। जैसे अभी हम लोग आईब्रोज़ बनाते हैं तो mostly five minute, four minute, six minute, seven minute इतने में एक आईब्रोज़ कंप्लीट हो जाती है। बहुत ज़्यादा हेयर्स हो तब भी हो जाती है। लेकिन शुरुआत में आपको धीरे से शुरू करना है, एक एक बाल निकालने की प्रैक्टिस करनी है। तो सबसे पहले आप प्लेन प्रैक्टिस करेंगे सिर्फ धागा चलाने की। उसके बाद में आप कोई भी हैंड पर देखिए इस तरह से आप बीच में धागा चला के देखना है, सिर्फ एक एरिया ले लेना है।
आपको सिर्फ बीच
मीन्स आपको आप कि हमारा कंट्रोल होना चाहिए धागे पर कि ये नहीं है हमको बाल हटाना है ये वाला और हम हटा रहे हैं यहाँ से, नहीं, आपको इसके लिए अपने हैंड पर कंट्रोल करना सीखना होगा। तो आप एक प्रॉपर कोई भी एरिया बना लीजिए कि हमें इसी के अंदर से बाल निकालना है, तो वो भी आपको धीरे धीरे आदत हो जाएगी। डायरेक्ट आप Eyebrow नहीं बनाएंगे, पहले कभी आपने किसी की फोरहेड पर प्रैक्टिस कर ली या फिर आपने अपर लिप्स बना ली, या फिर देखिए कई बार हमें फिंगर्स के हेयर्स निकालने होते हैं, यहाँ पर आपने हेयर्स निकाल लिए, आपने हैंड पर प्रैक्टिस कर ली, अपने लेग्स पर प्रैक्टिस कर ली, तो ये प्रैक्टिस करने के बाद में आप साइड ब्लॉक्स पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। बट आईब्रोज की शेप देने में कभी भी आपको प्रैक्टिस के टाइम नहीं करना है, फिर आपको धीरे धीरे शुरू करना है। एक साथ बहुत ज़्यादा हेयर्स रिमूव नहीं करने हैं, बिल्कुल थोड़े थोड़े सिंगल सिंगल हेयर से आपको पहले आईब्रोज की शेप को समझना होगा।
और ये आपको धीरे धीरे आदत हो जाएगी, लेकिन जब क्लाइंट की आईब्रोज देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि देखिए एक लाइन होती है और उससे नीचे के हेयर्स एक्स्ट्रा होते हैं, तो बिल्कुल आपको नीचे से शुरू करना है और जो भी एक्स्ट्रा हेयर्स हैं उनको निकालते हुए एक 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 हेयर्स को आप निकालेंगे तो आपको पता चल जाएगा और प्रॉपर शेप आपसे आने लगेगी। और सबसे पहले आपको ये जो फ्रंट के हेयर्स हैं इनको कट कर देना है, क्योंकि कई बार क्या होता है अगर ये हेयर्स कट नहीं कर रहे हैं और आप पहले ही आईब्रोज बनाना शुरू कर रहे हैं तो ये हेयर्स कई बार धागे में निकल जाते हैं, तो वो आपकी आईब्रोज बिगड़ सकती है, इसलिए आपको कट कर लेना है एंड उसके बाद में आपको आईब्रोज बनाना शुरू करना है।
सो गाइज देखिए यहाँ पर किस तरह से हमें फोरहेड पर प्रैक्टिस करनी है। सबसे पहले टेलकम पाउडर अप्लाई करना है एंड उसके बाद में जो भी हेयर्स हैं उसका अपोजिट डायरेक्शन में हमें धागे को चलाना है। जैसे देखिए इधर की साइड डायरेक्शन है हेयर्स का, तो आपको हेयर्स को दूसरे डायरेक्शन में निकालना है। ओके, इसी तरह से आपको प्रैक्टिस करनी है।
सो, इस तरह से आप आईब्रोज की प्रैक्टिस कीजिए तो आप धीरे धीरे आपको आदत हो जाएगी और काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस आप करने लगेंगे। क्योंकि देखिए हमारा जो ब्यूटी पार्लर का मोस्टली जो कैरियर होता है वो आईब्रोज से ही स्टार्ट होता है। हमारे पास शुरू में सबसे ज़्यादा क्लाइंट्स आईब्रोज के ही होते हैं और अगर वही हमसे परफेक्ट नहीं बनती है तो फिर हम कैसे हम और वर्क कर पाएंगे, क्योंकि क्लाइंट सबसे पहले आईब्रोज को ही देखता है। आप फेशियल करेंगे तो क्लाइंट को इतना कुछ पता नहीं चलेगा कि आपने क्या किया है, आपने मसाज स्टेप्स प्रॉपर फॉलो की है नहीं की है, बहुत कम क्लाइंट्स को ही पता चल पाएगा। लेकिन आईब्रोज एक ऐसी चीज़ है कि फेस पर देखते ही समझ में आता है कि मेरी Eyebrow बिगड़ गई। एक हेयर भी अगर आप एक्स्ट्रा निकाल देंगे ना तो क्लाइंट को समझ में आता है कि आपने एक्स्ट्रा हेयर रिमूव किया है। जो ये आपने आईब्रोज बना ली उसके बाद में जो भी एक्स्ट्रा है इसको निकाल देना है एंड आपको प्रैक्टिस करनी है। प्रॉपर प्रैक्टिस करेंगे तो काफ़ी अच्छी आईब्रोज बहुत जल्द आप लोग बना पाएंगे। तो अपने कैरियर की शुरुआत कीजिए beauty parlor course के साथ में। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं आईब्रोज की शेप के बारे में। सो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।